हेलो गाइस, आप देख रहे हैं SK11 expert का यूट्यूब चैनल। और आज के इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं जो आपको Malaysia T twenty tri nation cup से यहाँ पर लास्ट यहाँ पर लीग स्टेज का मैच, जो छठा मैच आपको कल खेला जाता दिखने वाला है, इस मैच के बारे में एकदम अच्छे से डिटेल में बात करेंगे गाइस। इस मैच की पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। दोनों टीम के लिए डू और डाई मैच रहेगा। दो, जो टीम ये मैच जीतेगी गाइस वो फाइनल में कुवैत से खेलेगी, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट मैच दोनों टीम के लिए रहने वाला है और सारी जानकारी गाइस आपको इस मैच के रिलेटेड इस वीडियो में मिलने वाली है। क्या चेंजेस हो सकते हैं playing 11 में, सारे प्लेयर्स के स्टैट्स, पिच के बारे में, इंपॉर्टेंट प्लेयर, सब कुछ आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। तो आप वीडियो में बने रहें और वीडियो को पूरा देखते रहें। बाकी वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस मैच की फाइनल टीम अपडेट के लिए हमारे Telegram Channel पर ज्वाइन करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपको हमारे Telegram Channel का लिंक इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस लिंक पर क्लिक करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर बाई चांस डिस्क्रिप्शन वाला लिंक काम नहीं करता है, फिर आपको अपने टेलीग्राम में जाना है, सिंपली सर्च करना है at the rate S K eleven expert, आप कैपिटल लेटर में सर्च करिएगा विदाउट स्पेस। उसके बाद आपको हमारा ओरिजिनल Telegram Channel मिल जाएगा, उसमें आपको ज्वाइन कर लेना है। अब चलिए गाइस, बिना टाइम वेस्ट किए मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर हांगकांग की टीम पर आते हैं गाइस। तो हांगकांग टीम, हांगकांग की टीम अभी तक तीन मैचेस में से एक मैच ये टीम जीती है और दो मैच हारी है, ठीक है। लास्ट मैच इनका काफ़ी क्लोज था गाइस, ठीक है। वैसे टीम गाइस अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मलेशिया से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और इनके थोड़े ज़्यादा चांसेस मुझे लग रहे हैं जीतने के, ठीक है। फिर भी गाइस यहाँ पर मलेशिया भी सरप्राइज़ कर सकती है। तो गाइस इनका सेटल playing 11 ही खेल रहा है, ज़्यादा चेंजेस नहीं हो रहे, तो अब इस मैच में भी ज़्यादा चेंजेस एक्सपेक्ट ना करें। एक चेंज हो जो मैं देखना चाहता हूँ गाइस वो ये है कि नसरुल्ला राना, जो कि इनके अच्छे फास्ट बॉलर हैं, फर्स्ट मैच खेले थे, उसके बाद दो मैच में इनको ड्रॉप किया टीम ने, इनको मेरे हिसाब से playing 11 में अंदर लाना चाहिए। आदिल महमूद जो कि काफ़ी महंगे जा रहे हैं, इनकी जगह। अब बाकी और मुझे चेंजेस नहीं दिख रहे हैं, लेकिन देखते हैं गाइस इस मैच में यहाँ पर टीम ये चेंज करती है या फिर नहीं। अब अगर आप तीनों मैचेस के बैटिंग के यहाँ पर परफॉर्मेंस पर देखेंगे तो इनके जो सबसे अच्छे बैटर में से एक है अंशुमन रथ, वो अभी तक अच्छा नहीं कर पाए हैं गाइस, सोलह, दस और दो। ये अगर फॉर्म में आ जाए मेरे हिसाब से ये टीम और अच्छा कर सकती है। बाकी मार्टिन कॉटजे एक चार चार, ये भी कुछ खास नहीं, लेकिन इनके कैप्टन बहुत अच्छा खेले तीनों मैच में, संतावन, सैंतीस नॉट आउट, इकसठ, तीनों मैच काफ़ी अच्छा। बाबर हयात भी तीनों मैच अच्छा खेले, इकतालीस, चौंतीस और सत्ताईस। एजाज खान सोलह पच्चीस, दो मैच स्टार्ट मिला, कन्वर्ट नहीं कर पाए। यासिम मुर्तजा सोलह तेरह नॉट आउट चौदह, डिसेंट रहे। जिसान अली कुछ खास नहीं, एहसान खान कुछ खास नहीं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं गाइस, बॉलिंग पर आते हैं। ये इनका बॉलिंग का लेखा जो करा है, बॉलिंग में अगर आप देखेंगे तो इनके टॉप विकेट टेकर जो निकल के आए हैं वो यासिम मुर्तजा है, इनके पास बारह ओवर की बॉलिंग में आठ विकेट है। एहसान खान के पास ग्यारह ओवर की बॉलिंग में छः विकेट है। उसके अलावा गाइस अतीक इकबाल के पास नौ ओवर की बॉलिंग में तीन विकेट, अनस खान आठ ओवर की बॉलिंग में दो विकेट। ये देख सकते हैं ये महमूद काफ़ी महंगे रहे गाइस, इसलिए मैं चाहता हूँ उनकी जगह नसरुल्लाह राना आए टीम में। अब देखते हैं इस मैच में क्या होता है। बाकी एजाज खान भी तीन ही ओवर की बॉलिंग की अभी तक, जो कि बहुत कम है, नॉर्मली ये ज़्यादा बॉलिंग करते हैं, लेकिन ये भी महंगे रहे। साथ में गाइस अंशुमन रथ ने भी लास्ट मैच में बॉलिंग कर ली थी, ठीक है। वैसे कम ही डालते हैं लेकिन स्पिन डाल लेते लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, इन्होंने लगभग तीन, तीन ओवर की बॉलिंग की, लेकिन विकेट इनको नहीं मिला।
मैंने लास्ट मैच के ओवर भी लिख दिया गाइस, जिससे आपको ये पता चलेगा इस टीम के कौन से बॉलर कौन से सिचुएशन में बॉलिंग करा रहे हैं। और इनके जो मेन डेथ बॉलर है वो एहसान खान है गाइस, इनके दो ओवर डेथ में हर मैच में आते हैं। लास्ट मैच में भी सत्तरवां और उन्नीसवां ओवर आया था। बाकी गाइस एक आध एक आध ओवर यहाँ पर अतीक इकबाल या फिर अगर ए महमूद और नसरुल्लाह राना, इन दोनों में से जो फास्ट बॉलर खेलता है वो डाल सकता है, ठीक है। लास्ट मैच में भले अंशुमन रथ ने बीसवां ओवर डाला था, लेकिन आप उनसे एक्सपेक्ट ना करें। लास्ट मैच ये टीम हार गई थी, इसलिए गाइस अंशुमन रथ ने डाला था। अब आगे बढ़ते हैं गाइस, यहाँ पर हांगकांग के प्लेयर्स के लास्ट सीजन पे स्टैट्स पर आते हैं। तो ये आप हांगकांग के प्लेयर्स का लास्ट सीजन का स्टैट्स देख सकते हैं। अगर आप लास्ट सीजन के स्टैट्स पर फोकस करेंगे तो इनके टॉप टेन स्कोरर बाबर हयात रहे थे, फिर निजाकत खान का नाम आता है और फिर एहसान खान का। विकेट्स में नसरुल्लाह राना इनके टॉप विकेट टेकर थे, इसलिए मैं चाहता हूँ ये खेले। बाकी एहसान खान का नाम आता है, फिर अनस खान का एंड then आयुष शुक्ला का, ठीक है। तो ये आपने लास्ट सीजन का भी स्टैट्स देख लिया। अब एक बार इस टीम से जो आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर रह सकते हैं उनके बारे में बता देता हूँ। तो गाइस इस टीम से आपके लिए अंशुमन रथ, निजाकत खान, बाबर हयात, एजाज खान, यासिम मुर्तज़ा, एहसान खान और अनस खान, ये कुछ इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर रह सकते हैं। और अगर यहाँ पर नसरुल्लाह राना खेलते हैं तो वो भी ठीक है, तो आप इनका ध्यान रखिएगा। अब चलिए गाइज हम दूसरी टीम मलेशिया पर भी मलेशिया पर आते हैं। इनका भी सिचुएशन सेम ही है, तीन में से ये भी टीम एक ही मैच जीती है और दो मैचेस हारी है। लेकिन गाइज इनकी भी अच्छी बात ये है हांगकांग की तरह ये भी ज़्यादा playing 11 में चेंजेस नहीं कर रही है, ठीक है। लास्ट मैच में बस एक यहाँ पर थोड़ा सरप्राइज चेंज था गाइज, मोहम्मद वफीक खेले थे रिजवान हैदर की जगह। मुझे लग रहा है इस मैच में रिजवान हैदर वापस आ सकते हैं और ज़्यादा चेंजेस आपको playing 11 में देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। और इनकी जो प्रॉब्लम रही है ना अभी तक वो इनकी बैटिंग रही है। अगर मैं सैयद अजीज़ को छोड़ दूँ, ठीक है, और लास्ट मैच में सरविन मुनांडी को, तो कि, किसी भी बैटर ने गाइस तीस रन भी नहीं किए तीनों मैचेस में, ठीक है। तो अगर सैयद अजीज़ का आप देखेंगे अभी तक तो तैंतीस, इकतीस, पच्चीस तीनों मैच में स्टार्ट मिला है, बस बड़ी पारी नहीं खेल पाए। जुबैदी जुल्कफ़ी एक ही मैच खेले रिसेंट वाला जिसमें एक, सरविन मुनांडी लास्ट मैच अच्छा खेले उनचालीस, अहमद फैन जीरो छः और दो। उसके अलावा गाइस मोहम्मद आमिर पंद्रह पाँच और तीन, मोहम्मद शहादत चार नॉट आउट नौ और पाँच, अहमद अकील लास्ट मैच अच्छा खेले फोर्टी सेवन नॉट आउट. बाकी और किसी का कुछ खास नहीं है गाइस, ठीक है। अब अगर हम बॉलिंग पर आए तो ये इनका बॉलिंग का लेखा जोखा रहा है। बॉलिंग में जो इनके टॉप विकेट टेकर निकल कर आते हैं वो पवनदीप सिंह है गाइस, और ये इस टीम के सबसे मेन बॉलर भी हैं। ग्यारह ओवर की बॉलिंग में इनके पास पाँच विकेट है। सैयद अजीज़ के पास छः ओवर की बॉलिंग में तीन विकेट है। खिजर हयात के पास बारह ओवर की बॉलिंग में दो विकेट है। मोहम्मद आमिर के पास आठ ओवर की बॉलिंग में तीन विकेट, अकील के पास आठ ओवर की बॉलिंग में तीन विकेट। ये दो मैचेस से पूरे चार चार ओवर डालने गाइस, और लास्ट मैच में तो काफ़ी अच्छी दो विकेटें भी लेकर गए थे, ठीक है। बाकी वफीक तीन ओवर की बॉलिंग में काफ़ी महंगे रहे। रिजवान हैदर पहला मैच के सॉरी पहले और पहला और दूसरा मैच खेले थे, काफ़ी ठीक भी इन्होंने बॉलिंग कराई थी गाइस। तो मैं चाहता हूँ इनकी वापसी हो playing 11 में। अब देखते हैं टीम क्या करती है। अब और साथ में गाइस मैंने लास्ट मैच के ओवर भी लिख दिए, जिससे आपको क्लियर हो जाएगा इस टीम के डेथ बॉलर कौन से। तो लास्ट मैच में इनके लिए गाइस सत्तरवां और बीसवां ओवर डाला था खिजर हयात ने, तो इससे आपको क्लियर हो जाना चाहिए इस टीम के मेन डेथ बॉलर यही है। बाकी सैयद अजीज़ ने उन्नीसवां ओवर डाला था, तो एक आध ओवर ये डाल सकते हैं, और वफीक और हैदर में से जो खेलेगा वो भी एक आध ओवर डेथ में डाल सकता है। अब आगे बढ़ते हैं गाइस लास्ट सीजन के स्टैट्स पर आते हैं। तो ये आप मलेशिया के प्लेयर्स का लास्ट सीजन का स्टैट्स देख सकते हैं। अगर आप लास्ट सीजन के स्टैट्स पर फोकस करेंगे तो इनके टॉप रन स्कोरर सैयद अजीज़ रहे थे, फिर अहमद फैज़ का नाम आता है, फिर मोहम्मद आमिर का, फिर जुल्कफ़ी का। विकेट्स में खिजर हयात टॉप विकेट टेकर थे और फिर मोहम्मद आमिर का नाम आता है, ठीक है।
तो ये गाइस आपने लास्ट सीजन का भी स्टैट्स देख लिया। अब एक बार इस टीम से भी मैं आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर बता देता हूँ। तो गाइस इस टीम से आपके लिए सैयद अजीज़, उसके अलावा गाइस यहाँ पर अहमद फैज, मोहम्मद आमिर, अहमद अकील, खिजर हयात एंड पवनदीप सिंह, ये कुछ इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर रह सकते हैं जिन पर गाइस आप स्पेशल फोकस कर सकते हैं। तो गाइज इस मैच के रिलेटेड जितना भी डेटा है, स्टैट्स, क्या playing 11 में चेंजेस हो सकते हैं, इंपॉर्टेंट प्लेयर्स जो भी मुझे बताना था सब कुछ मैंने एकदम अच्छे से आपको डिटेल में बता दिया है। तो अगर गाइज आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल पर पहली बार आए चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन करें ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब चलिए गाइज यहाँ पर हम अपनी dream 11 की टीम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन पर आते हैं गाइस, जहां पर आपको बिल्कुल भी नहीं ज़्यादा सोचना है। आपके लिए बेस्ट ऑप्शन अंशुमन रथी है, बहुत ज़्यादा अच्छे प्लेयर हैं, टेक्निक वाइज काफ़ी सॉलिड है। अभी तक भले परफॉर्मेंस ना आया हो लेकिन प्लेयर में कोई कमी नहीं है गाइस, India से ही बिलोंग करते हैं, ठीक है। और लास्ट मैच में तो कुछ बॉलिंग भी करके गए थे, तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। बाकी जीसन अली और ए हफीज़, इनका बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे, तो बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा। अब आ जाते हैं बैटर सेक्शन पर गाइस, जहां पर आपको मिलेंगे अहमद अकील, जो कि लास्ट दो मैचेस से पूरे चार चार ओवर चार चार ओवर बॉलिंग भी कर रहे हैं और साथ में गाइस लास्ट मैच में अच्छे रन्स भी करके गए, तो इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, तो इनको लेकर जाइए तो बेटर रहेगा आपके लिए। बाकी बाबर हयात और निजाकत खान, ये हांगकॉन्ग के मेन बैटर में से एक है। दोनों यहाँ पर तीनों मैचेस में अच्छा खेले तो दोनों आपके लिए सेफ रहेंगे। मैं दोनों को लेके ही जा रहा हूँ अभी के लिए, ठीक है। लास्ट मैच में मैंने निजाकत खान को ड्रॉप किया था, जो कि मेरे ऊपर भारी पड़ा था। आप चाहे तो रिस्क लेकर कर सकते हैं गाइस, ग्रैंड लीग में कर सकते हैं ड्रॉप, लेकिन स्मॉल लीग में मैं अभी सजेस्ट नहीं करूँगा। सरविन मुनांडे ये भी डिसेंट प्लेयर है, आ, वैसे तो ये कुछ बॉलिंग भी क्या करते हैं, लेकिन इस सीजन में अभी तक, इस टूर्नामेंट में अभी तक एक भी ओवर नहीं डाला है, इसलिए मैं ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा स्मॉल लीग टीम में। ग्रैंड लीग की एक आध टीम में ले सकते हैं, डिसेंट प्लेयर है गाइस, ठीक है। बाकी कॉटजे और जुलकफी को तो बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा। अभी आ जाते हैं ऑलराउंडर सेक्शन पर गाइस, यहाँ पर सैयद अजीज़, ये आपके लिए मस्ट है वो जाते हैं, मलेशिया टीम के कैप्टन, सबसे मेन बैटर, और साथ में आपको बॉलिंग भी करके दे देंगे दो से तीन ओवर, तो ये आपके लिए मस्ट have है। उसके अलावा गाइज यहाँ पर एजाज खान है, एक और काफ़ी एक्सपीरियंस ऑलराउंडर, ठीक है, जो कि बॉलिंग काफ़ी अच्छा करते हैं गाइज। इस टूर्नामेंट में बहुत कम डाल रहे हैं, लेकिन ये रन से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, तो ये एक अच्छा ऑप्शन है। मोहम्मद आमिर इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर है मलेशिया से, तो मैं इनको टीम में लेकर ही जाना पसंद करूँगा, ठीक है। बाकी ए फैज को मैं ज़्यादा नहीं सजेस्ट करूँगा अभी के लिए। मुर्तजा तो आपके लिए मस्ट है गाइस, हांगकॉन्ग का सबसे इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर है, तो इनको आप लेकर ही जाइए। सयादत को बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा, ठीक है। आप यहाँ से गाइज एजाज खान को डेफिनेटली टीम में ले सकते हैं। मैं अभी थोड़ा फॉर्म उतना अच्छा नहीं चला और बॉलिंग ज़्यादा नहीं डाला है, तो इसलिए अभी नहीं ले रहा हूँ, लेकिन आगे अगर टीम में जगह बनेगी तो मैं लेने की ट्राई करूँगा। अभी आ जाते हैं गाइस बॉलिंग सेक्शन पर, जहाँ पर सबसे पहले आपको लेना है मलेशिया के सबसे यहाँ पर मेन बॉलर पवनदीप सिंह को, जो कि काफ़ी अच्छे स्पिनर है गाइस, हमेशा विकेट में रहते हैं, काफ़ी इकोनॉमिकल भी रहते हैं, तो आप इनको अगर लेकर जाएंगे तो आपके लिए बेटर रहेगा। बाकी इनके अलावा फिर आपको यहाँ पर जो हांगकॉन्ग का सबसे मेन बॉलर है यहाँ पर स्पिन बॉलर एहसान खान, इनको टीम में लेना है। ये कुछ रन्स भी कर लेते हैं, लेकिन गाइस ये मेन बॉलर है यहाँ पर हांगकांग के, ठीक है, काफ़ी एक्सपीरियंस है और डेथ में भी डालते हैं, जो कि एक और अच्छी बात है, तो इनको भी आपको लेना है। अब अगर और मैं अच्छे ऑप्शन की बात करूँ गाइस, तो अनस खान एक अच्छे स्पिनर है, जिनको लास्ट मैच में मैंने टीम में लिया था गाइस और दो विकेटें भी लेकर गए थे, तो ये अच्छे डिफरेंशियल बन सकते हैं। लास्ट सीजन भी इनका परफॉर्मेंस अच्छा था। हयात दुरानी फास्ट यहाँ पर गाइस डेथ में बॉलिंग करा रहे हैं, लास्ट मैच में दो ओवर उन्होंने डेथ में डाला था, तो ये भी एक अच्छे डिफरेंशियल है, ये भी स्पिनर है गाइस।
और ऑलरेडी यहाँ पर ये छठा मैच होने वाला है इस पिच पर, तो स्पिनर्स गेम में आएंगे, तो ये भी एक कमाल के डिफरेंशियल बनेंगे, तो इन दोनों का ध्यान रखिएगा, कमाल के डिफरेंशियल आपके लिए बन सकते हैं। बाकी ए रहमान इकबाल भी हैं, इन्होंने भी विकेटें निकाली है गाइस अभी तक, ठीक है, लेकिन लास्ट मैच में एक ही ओवर डाला था और ये दो से तीन ओवर ही डालने हैं अभी तक, इसलिए मैं नहीं ले रहा हूँ। आप सेफ जाना हो ले सकते हैं, मैं नहीं ले रहा हूँ गाइस। मैं अभी के लिए इनसे ऊपर यहाँ पर अनस खान और हयात दुरानी को प्रेफर कर रहा हूँ, ठीक है। आपके पास गाइज एक यहाँ पर एजाज़ खान भी अच्छे ऑप्शन है, आप चाहें तो उनको भी कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है। और ग्रैंड लीग में आपके पास मुनैंडी एक अच्छे ऑप्शन रह जाएंगे, और साथ में गाइज यहाँ पर आ, मुनैंडी के अलावा मैं और भी और ज़्यादा प्लेयर को तो किसी को ग्रैंड लीग में नहीं रिकमेंड करूँगा, सिर्फ मुनैंडी को करूँगा। और गाइज यहाँ पर अगर रिजमान हैदर खेलते हैं तो वो आपके लिए ग्रैंड लीग का अच्छा ऑप्शन बन जाएंगे, ठीक है। तो इन दोनों का आप ध्यान रखिएगा। बाकी सेफ जाना हो तो ए रहमान है, आप उनको उनके साथ सेफ जा सकते हैं। तो गाइज़ ये बन जाता है अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। अगर मैं सीवीसी की बेस्ट ऑप्शन की बात करूँ तो सीवीसी के लिए जो बेस्ट ऑप्शन निकल कर आ रहे हैं उनमें गाइज़ यहाँ पर आते हैं सैयद अजीज़, यासिम मुर्तज़ा, ये दोनों अपनी अपनी टीम के सबसे इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर्स हैं, ठीक है। तो ये दोनों आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। इनके अलावा अगर किसी को करना हो फिर गाइज मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूँ एहसान खान, ठीक है, ये एक अच्छे ऑप्शन है। मोहम्मद आमिर एक अच्छे ऑप्शन है। तो ये चार मैं आपको रिकमेंड करूंगा सीवीसी के लिए, ठीक है। अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं अभी के लिए सेफ ही जाऊंगा गाइस, सैयद अजीज़ को कैप्टनसी दूंगा और वाइस कैप्टनसी मुर्तज़ा को। आपको थोड़ा डिफरेंशियल जाना हो तो आपके पास मोहम्मद आमिर और साथ में एहसान खान अच्छे ऑप्शन अवेलेबल है सीवीसी के लिए, आप उनके साथ भी जा सकते हैं। बाकी उन दोनों को आप ग्रैंड लीग टीम में सीवीसी जरूर से ट्राई कर सकते हैं। तो गाइज ये बनता है अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। इसमें डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट टीम में चेंजेस होने वाली है। फाइनल टीम अपडेट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। सो एक बार फिर से रिमाइंड करा रहा हूँ, अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक करके हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको फाइनल टीम अपडेट मिल जाएगी। बाकी आज की इस वीडियो में इतना ही गाइज, मैं बहुत जल्द आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।